चाचा हे समीर तु यहाँ क्या सारी इटे एक साथ नहीं लगा सकते बेटा घर तो एक एक एट लगा के ही बनता है ना समीर का भविष्य भी तो उसे रोज रोज स्कूल भेजने से बनेगा ना भाई मतलब समीर को रोजी स्कूल ना भेज़कर उसके भविश्य की नीव कमजोर कर रहे हो फिर वो अपने पेरो पर कैसे खड़ा होगा स्कूल में सिर्फ नाम लिखाना काफी नहीं मुन्य मुन्य को सीखने का पूरा मौका दे आईए उन्हें रोज स्कूल भेज़े मां यह हम स्कूल ले जाएं अरे कच्चा है वो और स्कूल तुम दोनों कल जाना बहुत काम है रोज रोज तयार हो जाते हैं तो यह अचार कब बनेगा पहले मसाला बना कर इन्हें मिला कर रोज धूब दिखा कर थोड़ा थोड़ा करके पकता है अचार आज अचार कल मेला परसो शादी स्कूल न भेजने के हजार बहाने हैं अरे नाम लिखवाया तो एविन का पर रोज स्कूल तो नहीं जाते ना रोज स्कूल जाएंगे तो रोज कुछ नया सीखेंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे चलो स्कूल में सिर्फ नाम लिखाना काफी नहीं मुन्ने मुन्नी को सीखने का पूरा मौका दे आईए उन्हें रोज स्कूल भेजेंगे बढ़िया फसल है तेरी इस बार रोज की मेहनत का नतीजा है काका ऐसे ही तेरे बच्चे रोज-रोज स्कूल जाएं तो नतीजा अच्छा होगा नाम तो लिखवाद ही आया है तो खेत में भी बीज-बो के ही छोड़ देते हैं सुनो, खाम छोड़ो जाओ स्कूल में सिर्फ नाम लिखाना काफी नहीं मुन्ने मुन्नी को सीखने का पूरा मौका दे आईए उन्हें रोज स्कूल भेजें बाबा मैं तो भूली गया था थोड़े-थोड़े सिक्के डालने से देखो कितने पैसे हो गए चलो जली से चपल पहन लो आज मेरे साथ दुखान पे चलना है बच्चों का दमाग गुल्लक की तरह होता है और पढ़ाई उसमें धन बात तो सही है बाब जी तो रोज बच्चों को स्कूल भेजा करो स्कूल में रोज पढ़ने से बच्चों का दमाग चलेगा तब ही तो बच्चे आगे बढ़ेंगे स्कूल में सिर्फ नाम लिखाना काफी नहीं मुन्ने मुन्नी को सीखने का पूरा मौका दे आईए उन्हें रोज खूल भेजे